हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं Inverse Trigonometry Function ITF की कुछ एडवांस लेवल प्रॉब्लम। मैं पांच प्रॉब्लम इसमें डिस्कस करूंगा, दो प्रॉब्लम आपके सामने बोर्ड पे लिखी हुई हैं और these are really very good problem. मतलब इस तरह की ही प्रॉब्लम एडवांस लेवल में मैं अपने पिछले सारे एक्सपीरियंस से बता सकता हूं कि इसी तरह की थोड़ी सी टफ साइड, ये टफ साइड वाली प्रॉब्लम है और इसी तरह की प्रॉब्लम अपने एडवांस लेवल में पूछी जाती हैं या पहले पूछी जाती रही हैं। ठीक, तो आप इन प्रॉब्लम को ढंग से देखिए, ट्राई करिए पहले इन दोनों प्रॉब्लम को कि भाई इनका सॉल्यूशन क्या है और फिर उसके बाद आगे जो प्रॉब्लम करूंगा वो भी आप देखना। ठीक, तो पहले आप इन दोनों को अटेम्प्ट करिए, उसके बाद आगे की प्रॉब्लम आप देखना। मैं सॉल्यूशन से स्टार्ट करता हूँ। तो बच्चों प्रॉब्लम नंबर वन है, अल्फा दे रखा है two tan inverse one plus x upon one minus x और बीटा दे रखा है sine inverse one minus x square upon one plus x square. हमें अल्फा प्लस बीटा बताना है और अल्फा प्लस बीटा के लिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक तो जीरो से वन में बताना है और एक हमारे पास वन से बड़े के लिए बताना है कि भाई जीरो से वन के लिए क्या है और वन से बड़े के लिए क्या है। अब देखो सबसे पहले मैं चलो बीटा की बात कर लेता हूँ, बीटा थोड़ा आसान सा लग रहा है मुझे, तो मैं बीटा की बात कर लेता हूँ कि बीटा को मैं क्या लिख सकता हूँ। बीटा को मैं ये लिख सकता हूँ क्या, pi by two minus cos inverse one minus x square upon one plus x square, कि भाई बीटा को ये लिखा जा सकता है pi by two minus cos inverse one plus x one minus x square upon one plus x square. ठीक है, और x अगर पॉजिटिव होता है, x अगर जीरो से बड़ा होता है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, टू टेन इनवर्स एक्स। तो ये हो गया pi by two minus two tan inverse x when x is greater than equal to zero. ठीक बात, जब x zero से बड़ा है तो बीटा हमारे पास, क्योंकि जीरो से बड़े वाले ऑप्शन देख रहा हूं तो इसलिए मैंने जीरो से बड़े के लिए बीटा को भी लिखा pi by two minus two tan inverse x. अब यहां पे इसको ध्यान से देखो, ये क्या है, इस तरीके का expression tan inverse one plus tan inverse x में मिलेगा, भाई tan inverse one plus tan inverse x में। अब tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला सोचो, tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला x इंटू वाई पे डिपेंड करता है कि x इंटू वाई वन से बड़ा तो कुछ और, x इंटू वाई वन से छोटा तो कुछ और। तो x इंटू वाई वन से छोटा, पहले ये केस ले लेते हैं, x इंटू वाई वन से छोटा तो x इंटू वाई क्या है, x तो x है, y कितना है वन, x इंटू वाई वन से छोटा और जीरो से बड़ा तो इसे हम क्या लिख सकते थे, tan inverse one x plus y upon one minus x y. इसका मतलब जब x zero से वन के बीच में है, so this is equal to this. ठीक, मैं टू से मल्टीप्लाई कर लूंगा तो ये हो जाएगा अल्फा, तो alpha is equal to two tan inverse one which is pi by two, two tan tan inverse one कितना होता है pi by four, pi by four into two pi by two plus two tan inverse x.
यस, तो x अगर जीरो से वन के बीच में है तो अल्फा कितना है pi by two plus two tan inverse x, और बीटा कितना है pi by two minus two tan inverse x. तो इन दोनों का सम कितना होगा, टू टेन इनवर्स एक्स कट जाएगा, pi by two plus pi by two pi आ जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही आ रहा है भाई, एक ए सही आ रहा है। ठीक बात कि भाई x अगर जीरो से वन के बीच में है तो ये हमारे पास सही है। अब अगर हम बात करें x इंटू वाई वन से बड़ा होता, मतलब x अगर वन से बड़ा होता तो tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला क्या होता, तो tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला होता pi plus tan inverse one plus x upon one minus x. भाई ये जो हमारे पास डेफिनेशन है ये तो जीरो से वन के लिए है, ठीक है। तो x अगर वन से बड़ा है तो ये क्या है, pi plus tan inverse one plus x upon one minus x. तो इस पाई को मैं इधर ले आया, इस पाई को इधर ले आया, ये है टेन इनवर्स वन, पाई इधर आएगा तो minus three pi by four हो जाएगा। तो यहाँ पे tan inverse one plus x upon one minus x is equal to minus three pi by four plus tan inverse x, ठीक। और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा minus three pi by two plus two tan inverse x and that is equal to alpha जब x वन से बड़ा है। तो अल्फा x अगर वन से बड़ा है तो वो कितना है, minus three pi by two plus two tan inverse x, वो कितना है minus three pi by two plus two tan inverse x. और बीटा कितना है, pi by two minus two tan inverse x. इन दोनों को जोड़ना है, टू टेन इनवर्स एक्स कट गया, pi by two minus three pi by two कितना हो गया, माइनस पाई। तो which option is correct, this C option is correct. तो ये जो प्रॉब्लम नंबर वन है, प्रॉब्लम नंबर वन के दो सॉल्यूशन आ गए, कौन कौन से, एक तो पाई जब x zero से वन के बीच में है और एक माइनस पाई अगर x हमारे पास वन से बड़ा है। ये पूरा का पूरा क्वेश्चन प्रॉपर्टी पे बेस है, है ना। ये पूरा का पूरा क्वेश्चन किस पे है, प्रॉपर्टी पे बेस की भाई प्रॉपर्टी जिस तरह से है हमें प्रॉपर्टी सारी पता होनी चाहिए। प्रॉपर्टी के लिए आप मेरे ITF के सारे लेक्चर रेफर करो, वीडियो लेक्चर में ये सारी प्रॉपर्टी मैंने आपको वहां पे एक्सप्लेन कर रखी है, ठीक। अब प्रॉब्लम नंबर वन, उम्मीद है मजा आ गया होगा प्रॉब्लम नंबर वन करने में। मज़ा तो खैर क्या आया होगा, जब होती है तो मज़ा आता है, नहीं होती है तो कुछ मज़ा नहीं आता, ये एक हमेशा की बात है। चलिए अब प्रॉब्लम नंबर टू की बात करते हैं। प्रॉब्लम नंबर टू में दे रखा है N one to ten, M one to ten, tan inverse M upon N, ठीक। डबल सिग्मा मतलब डबल सिग्मा। अब double sigma M one to ten हमें दे रखा है, तो इसमें हमारे पास किस किस तरीके की टर्म आएंगी भाई। एम वन से लेके टेन तक है, एन वन से लेके टेन तक है। अगर इसमें मैं ओपन करूं, जैसे मान लो एन अगर वन है तो tan inverse one upon one plus tan inverse two upon one, ठीक, plus tan inverse three upon one, और इसी तरह करते करते tan inverse ten upon one, ठीक। एन अगर वन है तो, एन अगर टू है तो क्या होगा, tan inverse one upon two plus tan inverse two upon two, ठीक है, plus tan inverse three upon two, ठीक है, और tan inverse ten upon two, ठीक बात। और इसी तरह करते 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 एन अगर टेन हो जाएगा तो टेन पे क्या आएगा, tan inverse one upon ten plus tan inverse two upon ten, और करते करते tan inverse ten upon ten. तो भैया इतनी सारी टर्म्स का हमें सम निकालना है, है ना। अब ये देखो दस ऊपर हैं, दस नीचे हैं, दस नीचे, टोटल कितनी टर्म हो गई हंड्रेड। भाई टोटल कितनी टर्म हो गई हंड्रेड। अब हंड्रेड टर्म का सम कैसे निकालें भाई? इन हंड्रेड टर्म का सम निकालने के लिए है ना मजेदार चीज कि भाई हंड्रेड टर्म का सम निकालना है। देखो one one two two ten ten ऐसी कितनी टर्म होंगी जब एम और एन इक्वल है, कि m is equal to n, ऐसी टर्म कितनी है टेन, और हर एक टर्म की value tan inverse one, tan inverse one, tan inverse one मतलब पाई बाय फोर। तो ऐसी दस टर्म है जिनकी वैल्यू पाई बाय फोर है, तो ten into pi by four, ten into pi by four, सही बात। इसके बाद अब देखो बची कितनी टर्म भाई, दस तो गायब कर दी मैंने, बची कितनी नाइन्टी। नाइन्टी में ये एक पेयर है tan inverse two plus tan inverse one by two, इनका सम कितना होगा, कितना होना चाहिए पाई बाई टू। भाई टेन इनवर्स एक्स प्लस, भाई इसे मैं लिख सकता हूँ cot inverse two, tan inverse two plus cot inverse two कितना होता है पाई बाई टू, हाँ या ना। तो ऐसे कितने पेयर बनेंगे भाई, नाइन्टी तो टर्म है, पेयर कितने हैं फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव पेयर में हर एक पेयर की वैल्यू कितनी है पाई बाई टू, भाई हर एक पेयर की वैल्यू कितनी है पाई बाई टू। तो इस पूरी सीरीज का सम दिस प्लस दिस होना चाहिए। अगर हम इसे ध्यान से देखें, ये टू, ये five, five pi by two plus forty five pi by two, that will be fifty pi by two, ठीक। और फिफ्टी पाई बाई टू करेंगे तो answer will be twenty five pi. तो what is the value of k, the value of k will be twenty five, कि इस के का आंसर कितना है ट्वेंटी फाइव हमारे पास है, the value of k will be twenty five, ठीक। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, एक क्वेश्चन और करते हैं कि problem number three, problem number three दे रखी है, if tan inverse one by two, ठीक, comma tan inverse one by two plus k, ठीक, and tan inverse one by two plus two k, tan inverse one by two, tan inverse one by two plus k और tan inverse one by two plus two k are angles of a triangle, are angles Of a triangle, of a triangle find k, तो k की वैल्यू हमारे पास क्या होगी? Tan inverse one by two, tan inverse one by two plus k और tan inverse one by two plus two k, ये हमारे पास एंगल्स ऑफ ए ट्रायंगल हैं। मतलब ये अल्फा है, ये बीटा है, ये गामा है, तो alpha plus beta plus gamma कितना होना चाहिए? पाई। और अल्फा बीटा गामा पॉजिटिव भी होना चाहिए भाई, alpha plus beta plus gamma pi होना चाहिए और अल्फा बीटा गामा पॉजिटिव भी होना चाहिए। अब देखो इसमें मैं एक आइडेंटिटी याद दिलाता हूं कि tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z, इन तीनों का सम पाई कब होता है? टेन इनवर्स एक्स प्लस, ये मिसलिनियस आइडेंटिटी में मैंने करा रखी है तो आप वहां पर रेफर करना। Tan inverse x plus tan inverse y plus tan inverse z is equal to pi, कि इन तीनों का सम पाई कब होगा? अगर एक्स वाई जेड पॉजिटिव हैं तो इन तीनों का सम पाई होगा अगर x plus y plus z is equal to x y z. X plus y भाई इन तीनों का सम, या x plus y plus z x y z के बराबर है तो इन तीनों का सम क्या होता है? पाई। ठीक बात। अब x plus y plus z, यहाँ पे x कितना है? वन बाई टू, तो one by two, one by two plus k, one by two plus two k, ठीक बात। और ये हो जाएगा one by two, one by two plus k, ठीक, one by two plus two k, सही बात। तो one by two, one by two, one by two, three by two plus three k, three by two plus three k, three common ले लिया, वन बाई टू प्लस के, तो one by two, one by two plus k, one by two plus two k, सही। One by two plus k cut गया, मतलब k is equal to minus half आ गया। लेकिन k is equal to minus half पे ये एंगल कितना है? जीरो, और ट्रायंगल का एंगल जीरो नहीं होता, तो ये रिजेक्ट हो गया। बाकी बचा किया भाई, टू से इधर मल्टीप्लाई कर दी, चार तिया बारह, ट्वेल्व, और इधर क्या बचा? वन प्लस फोर के। तो what is the value of k? Eleven by four. तो answer of k will be eleven by four, कि भाई के का हमारे पास आंसर क्या आ रहा है? इलेवन बाई फोर आ रहा है। This is about problem number three. ये हमारे पास प्रॉब्लम नंबर थ्री है। एक प्रॉब्लम और देखते हैं, problem number four. Problem number four में हमें सीरीज दे रखी है tan inverse one by three plus tan inverse two by nine, ठीक, अप टू टेन इनवर्स टू की power n minus one upon one plus टू की power two n minus one, find sum of this series. मतलब ये एस एन है, हमें एस एन भी निकालना है और एस इन्फिनिटी भी निकालना है कि sum of infinite term of this series कितना होगा, कि what should be the sum of infinite series. सही। अब ये जो प्रॉब्लम नंबर फोर है, पहले आप इसे अटेम्प्ट करना अपने आप, तभी इसके सॉल्यूशन देखना। अभी जो एस एन है, इनफाइनाइट टर्म है, इसका सम हम कैसे निकाल सकते हैं? इसका सम निकालने के लिए हमें एनथ टर्म को as a difference of two term लिखना है हमेशा। तो जो एनथ टर्म है, एनथ टर्म पकड़ते हैं। एनथ टर्म क्या है? टेन इनवर्स टू की power n minus one, one plus two की power two n minus one को मैं लिख सकता हूँ टू की पावर एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन। ठीक बात। तो ये टेन इनवर्स नीचे है one plus x into y, x क्या है टू की पावर एन, एक्स क्या है टू की पावर एन और वाई क्या है टू की पावर एन माइनस वन। तो एक्स इंटू वाई कितना है टू की पावर एन माइनस टू की power n minus one, two की power n minus one common लिया तो बचा कितना टू माइनस वन, जो कि ऊपर ही लिखा हुआ है। इसका मतलब इस टू की पावर एन माइनस वन को मैं ये लिख सकता था क्या, टू की पावर एन माइनस टू की पावर एन माइनस वन। तो ये हो गया tan inverse x minus y upon one plus x y. कितना हो गया tan inverse x minus y upon one plus x y. अब tan inverse x minus y upon one plus x y से मैं लिख सकता हूँ टेन इनवर्स टू की power n minus tan inverse two की पावर एन माइनस वन। ठीक बात, ये हो गया मेरे पास टी एन। टी एन ये हो गया, what should be T n minus one, tan inverse two की power n minus one minus tan inverse two की पावर एन माइनस टू। करते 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 हम टी वन पे जाएंगे। टी वन कितना होगा, टेन इनवर्स टू की power one minus tan inverse two की पावर जीरो, इन सब का हमने ऐड कर दिया। तो T one plus T two plus T three that will be S n, कि वो हमारे पास कितना होगा, एस एन होगा। और एस एन में ये इससे कट जाएगा, ये इसके नीचे वाले से कट जाएगा, ये इसके ऊपर वाले से कट जाएगा। तो क्या आ गया, टेन इनवर्स टू की power n minus tan inverse two की power zero which is pi by four. ठीक, अब n approaching to infinity, tan inverse infinity होगा। टेन इनवर्स इन्फिनिटिव कितना होता है, पाई बाई टू। तो pi by two minus pi by four, answer will be pi by four. तो sum of infinite term of this series will be pi by four, कि भाई इनफाइनाइट सीरीज का सम कितना होगा हमारे पास, पाई बाई फोर के इक्वल होना चाहिए। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। मैंने आपसे पांच प्रॉब्लम कमिट करी हैं कि मैं पांच प्रॉब्लम मैं कराऊंगा। एक प्रॉब्लम और करते हैं कि एक प्रॉब्लम और क्या दे रखी है हमें, एक प्रॉब्लम है हमारे पास, problem number five, find x if sine inverse x plus sine inverse two x is equal to two pi by three. तो x is equal to कि x किसके इक्वल होगा, x is equal to x की वैल्यू हमें बतानी है, ठीक। अब sine inverse x plus sine inverse two x is equal to two pi by three, ये एक ट्रिग्नो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन का क्वेश्चन है। कि किसका क्वेश्चन है? ITF, inverse trigonometric equation का। इसके लिए हम क्या करेंगे, साइन इनवर्स को उधर ले जाएंगे, तो sine inverse two x is equal to two pi by three minus sine inverse x. दोनों साइड साइन ले लिया, दोनों साइड साइन लिया तो यहाँ बचा क्या टू एक्स, ये क्या बचा sine two pi by three minus sine inverse x, ठीक। साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगाया, sine A sine two pi by three that will be root three by two into cos B under root one minus x square, sine A cos B minus cos A cos two pi by three will be minus half, sine A cos B minus cos A sine B, sine B कितना होगा एक्स, ठीक बात। तो वन बाई टू एक्स ये इधर आ जाएगा भाई, plus one by two x हो गया, वन बाई टू एक्स इधर आया तो कितना हो गया three x by two root three by two under root one minus x square. Two से टू कैंसिल, रूट थ्री यहाँ पर आ जाएगा। दोनों साइड स्क्वायर करने के लिए एक्स कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव, भाई तभी तो स्क्वायर कर सकते हैं। तो स्क्वायर करेंगे तो three x square is equal to one minus x square, x square is equal to one by four, तो x is equal to plus minus one by two. मैंने माइनस वाला रिजेक्ट कर दिया, माइनस वाला क्या कर दिया मैंने, रिजेक्ट। तो what is the answer of this equation, x is equal to one by two. तो बच्चों ये हमारे पास कुछ शानदार प्रॉब्लम थी किसकी, ITF की, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन की। उम्मीद करता हूं कि आपको इन प्रॉब्लम करने में शानदार मज़ा आया होगा। तो मज़ा आया है तो फटाफट वीडियो को लाइक भी करो, ये जो लाइक है यही मेरे मोटिवेशन है, और कोई फीडबैक है तो उसे कमेंट में ज़रूर डालो। Thank you very much.